आपके लिए सवाल नंबर एक होगा नंबर निखित में से किसे आदमी क्योकत तोसी कहते हैं आपके लिए विकल्प होगा A. रामधारी सिंग बुनकर B. मैथिनी शरंगुप्त C. गोपाल सिंग मेपाली B. कबीर दास आपका उत्तर होना चाहिए B. मैथिनी शरंगुप्त आपके लिए सवाल नंबर दो होगा भारत के सम्विधान में वार्षिक बजट का वर्णन किस रूप में किया गया है आपके लिए विकल्प होगा A. वार्षिक आए B. वार्षिक सकल धिरेई उत्पाद C. वार्षिक विप्तिय विवरंग B. सकल धिरेई उत्तर होना चाहिए C. वार्षिक विप्तिय विवरंग आपके लिए सवाल नंबर तीन होगा नंबर लिखित में से कौन भारत की सबसे पुरानी गुफा है आपके लिए विकल्प होगा A. अजंता की गुफाएं B. एलोरा की गुफाएं C. नीम वेटका की गुफाएं B. एलोरा की गुफाएं आपके लिए चौथा प्रश्ण होगा भारत की पहली महिया रोल मंत्री कौन थी आपके लिए विकल्प होगा A. सुरेखा यादव B. मंता बैमर जी C. शिवांगी सेम B. श्रीमती प्रतिभा पात्र आपका उत्तर होना चाहिए B. मंता बैमर जी आपके लिए पांचवा प्रश्ण होगा सन 1911 में गेटवे ओफ इंडिया की स्थापना कहां की गई थी आपके लिए विकल्प होगा A. मुंबै में B. कॉल्कता में C. सूरत में B. नई बैली में आपका उत्तर होना चाहिए A. मुंबै में आपके लिए छठा प्रश्ण होगा सोई का एटियम की स्थान पर है आपके लिए विकल्प होगा A. इटली B. टोक्यो C. वाशिंटन B. मुंबै आपका उत्तर होना चाहिए B. मुंबै मुंबै में एक ऐसा एटियम है जो 24 केरीट सोने से बना है इससे पैसों की जगल सोने की सिक्के निकलते हैं आपके लिए सात्वा प्रश्ण होगा पानी की गहराई में स्थित बस्तों का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रोप किया जाता है आपका उत्तर होना चाहिए B. सोनार आपके लिए आठ्वा प्रश्ण होगा संसार का सबसे बड़ा फोल कौन सा है आपके लिए विकलत होगा A. कमल B. राफिसिया C. केक्टस B. लचनी गंधा आपका उत्तर होना चाहिए B. राफिसिया आपके लिए नौवा प्रश्ण होगा वाद्वी लिंध्रों में सबसे पुराना लिंध्र कौन सा है आपके लिए विकलत होगा A. अबला B. लीना C. नगरा B. बासुरे आपका उत्तर होना चाहिए B. लीना आपके लिए बस्वा प्रश्ण होगा फ़लों को कृत्यन मुल्ट से पकाने के लिए प्रयुक्त होने वाई गैस है आपके लिए विकलत होगा A. मेथिन B. एथिन C. एसीटिलिन B. मूटिन आपका उत्तर होना चाहिए C. एसीटिलिन नमस्कार बर्श को वीडियो के उत्तर या कोई तथ्याप को बलत लगता हो तो क्रिपय हमें कमेंट करके बताएं यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो औरों के साथ शेयर करें वीडियो देखने के लिए आपका धिन्यवाद